Hello everyone, welcome to my YouTube channel Shiksha Lesson. तो आज हम adjectives के बारे में पढ़ेंगे। partsofspeech के हमने कुछ टॉपिक्स पहले देखे हैं, नाउन्स देखे हैं, प्रोनाउंस देखे हैं, नंबर्स भी हमारे कंप्लीट हो गए हैं। तो नया partsofspeech में हम शुरू करेंगे adjectives. तो चलो देखते हैं, उसके बारे में डिटेल से जानेंगे। हम देखेंगे, सबसे पहले तो जानना ज़रूरी है what is an adjective. तो इसके बारे में जानेंगे। A word that qualifies a noun और ए pronoun, यानी वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं या qualities बताते हैं, तो वो वो शब्द, शब्द क्या कहलाते हैं? adjective कहलाते हैं। यानी संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द adjective या विशेषण कहलाते हैं। जैसे example है इसमें, Kusum is a beautiful girl. ठीक है, तो यहाँ पर ब्यूटीफुल वर्ड है, ये क्या है? adjective है, जो कि किसके लिए यूज हुआ है? कुसुम के लिए। ठीक है, और गर्ल क्या है? noun है। ठीक है, तो Kusum is a beautiful girl, तो यहाँ पर ब्यूटीफुल adjective है जो कि एक noun की विशेषता बता रहा है। आगे देखते हैं, आगे है इसमें adjectives can be used in two ways, यानी adjectives जो होते हैं उनका हम दो तरीके से प्रयोग कर सकते हैं, या उसके दो, दो तरीके होते हैं उनको प्रयोग करने के। क्या होते हैं? Number one attributive use, number two predicative use. मतलब adjective को दो तरीके होते हैं प्रयोग करने के, वो कौन-कौन से होते हैं? एक तो एट्रीब्यूटिव यूज होता है उसका और एक प्रेडिकेटिव यूज होता है। चलो इनके बारे में आगे डिटेल से देखते हैं। होता है an adjective is used attributively when it qualifies its noun directly. An adjective is used attributively when it qualifies its noun directly. यानी जब विशेषण संज्ञा के बिल्कुल साथ में सटकर संज्ञा की प्रत्यक्ष भाव से विशेषता बताता है। मतलब कोई भी adjective वर्ड जो कि संज्ञा को डायरेक्ट उसके साथ सटके बिल्कुल लगता है और उसकी डायरेक्ट ही कोई विशेषता बताता है, तो वो शब्द क्या होते हैं? एट्रीब्यूटिव यूज कर, मतलब उन शब्दों का कैसे यूज कर रहे हैं हम? एट्रीब्यूटिवली, यानी सीधे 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 संज्ञा के साथ सटकर जो adjective वर्ड्स यूज होते हैं वो एट्रीब्यूटिव वर्ड्स होते हैं या एट्रीब्यूटिव adjectives होते हैं। जैसे example है इसमें ए वाइट फ्रॉक, तो वाइट क्या है? adjective है। और फ्रॉक क्या है? noun है। तो वाइट और फ्रॉक एक साथ आ गया, इनके बीच में कोई भी किसी भी प्रकार का अन्य शब्द प्रयोग नहीं हुआ है। तो ये एक adjective का एट्रीब्यूटिव यूज़ है, यानी noun के जस्ट सटकर अगर कोई adjective वर्ड आ रहा है तो वो उस noun के एट्रीब्यूटिवली उसकी विशेषता बता रहा है, यानी तुरंत या साथ में या सटकर उसकी विशेषता बता रहा है। जैसे इसमें नेक्स्ट है ए रेड शर्ट, तो शर्ट और रेड, रेड क्या है? adjective है, और शर्ट क्या है? noun है। तो इनके बीच में कोई भी अन्य शब्द या किसी भी प्रकार की हेल्पिंग वर्ब या कुछ भी यूज नहीं हुआ है। ए रेड शर्ट, तो ये adjective का एट्रीब्यूटिव यूज है। नंबर टू देखते हैं। नंबर टू है प्रेडिकेटिव यूज। पहला क्या था? Attributive use. Predicative use next है, इसमें क्या होता है? जब विशेषण संज्ञा के साथ सटकर नहीं आता है, मतलब उसके जस्ट साथ नहीं आता है कोई भी विशेषण, बल्कि वह संज्ञा की विशेषता तो बताता है लेकिन थोड़ा आगे पीछे होके बताता है। और उसमें क्या था? एट्रीब्यूटिव में बिल्कुल जस्ट संज्ञा के noun के बिल्कुल जस्ट सट के दोनों शब्द होंगे, साथ ही adjective होगा और जस्ट बाद में उसकी noun होगी या pronoun होगा। तो वो तो होता है एट्रीब्यूटिव यूज। और प्रेडिकेटिव यूज में क्या फ़र्क है कि इसमें जो noun होती है और जो इसका adjective होता है उसकी थोड़ी दूरी होती है। दूरी का मतलब कोई भी एक दो शब्द बीच में होते हैं, ठीक है। An adjective is used predicatively when it's qualifies its noun और pronoun indirectly, ठीक है। मतलब थोड़ी दूरी से या फिर बिल्कुल जस्ट साथ में उनका यूज़ नहीं होता है। जो adjective होता है उसका noun से थोड़ी सी दूरी पर या इनडायरेक्टली वो उसका विशेषण या विशेषता बताता है। जैसे आप example से बहुत अच्छी तरह से समझ जाएंगे। My shirt is black, my shirt is black, तो शर्ट क्या है इसमें? noun है। इज ब्लैक, ब्लैक क्या है? adjective है। तो शर्ट और ब्लैक के बीच में थोड़ी सी दूरी हुई, यानी इज इसमें बीच में आया, हेल्पिंग वर्ब आई, तो इसमें क्या है? ये ये प्रिडिक्टिवली हो गया, मतलब थोड़ी सी दूरी के साथ हुआ। कुसुम इज ब्यूटीफुल, ठीक है, तो ब्यूटीफुल और कुसुम जो कि एक noun है, एक साथ नहीं आए, थोड़ी सी दूरी लेके आए, तो इसका प्रिडिक्टिव यूज़ है। और उसमें क्या था हमारे एट्रीब्यूटिव यूज़ में? noun और adjective या pronoun और adjective एक साथ यूज़ होते थे, ठीक है। तो ये दो तरीके के उसके वेज हैं adjective के, क्या? Number one attributive use, number two predicative use. तो आगे हम इनके बारे में और डिटेल में देखेंगे। नेक्स्ट जो हमारे वीडियोस रहेंगे वो adjective की कितने टाइप्स और टाइप्स हैं और उन टाइप्स का कैसे कैसे यूज़ होता है वो हमारे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आज का adjective का एक शॉर्ट फॉर्म में हमने उसकी डिटेल मतलब।
डिटेल में उसको जानने की कोशिश हम नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। अभी हमने शॉर्ट फॉर्म में उनको देख लिया है कि adjectives क्या हैं और उसकी डेफिनेशन क्या होती है और उसके वेज क्या हैं। उसके बाद हम इसके types of adjectives देखेंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो को लाइक करें, कमेंट और शेयर भी करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके प्रेस बेल आइकन, जिससे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचे। अच्छे से पढ़ें, ध्यान रखें। Thank you so much. Have a nice day.